दोस्तों आप सभी लोगों को हमारा चनल पर स्वागत है दोस्तों हम आज आपको दिखाएंगे एक पीठा जो उडिया में इसको चितोव पीठा बलते हैं और केसे बनाते हैं आगे देखिए वीडियो को अन्तव जरूर देखना और उडिया में इसको जो पीठा बलते हैं और इसको केसे बनाते हैं उसका तरीका देखिए उसका नाम है चितोव पीठा ठीक है और जो चितोव पीठा होता है उसमें उसको केसे बनाते हैं पहले तो चावल को पानी में डालके भीगाते हैं उसको सुखा के उसको जो ग्राइंडर करते हैं ग्राइंडिंग करके पाउडर बना देते हैं ठीक है और बाद में क्या करते हैं जो हमारा जो घर में बीरी होते है ठीक है इसको उडिया में बीरी बोलते हैं इसको पानी में डालके उसका छिलका निकल के उसको भी ब्रैंड करके उसको मिलाते हैं और देखिए कैसे जो मिट्टी का चूली होते हैं मिट्टी का उड़िया में चूली बोलते हैं इसको मिट्टी का चोली में कैसे बनाते हैं मिट्टी का चोली ठीक है उसका पानी में मिक्स करके कैसे बनाते हैं देखिए और हम जो इसको नाम है क्या चितव पीठा बोलते हैं उडिया में और जो पानी में भिगा हुआ एक कपड़ा को रखते हैं और यह बना उसम मिट्टी का समा ही मिट्टी का धकान है ठीक है अर मिट्टी का चोली बें केसे आपको कैसे लगते हैं कमड़ पक्स में जरूर लिखना आपमें जिसको भी यह पता है इसका नाम पता है इसका टेस्ट किये है कि इसे लगा बता रहा है इसको पानी में रख देते हैं क्योंकि इसका नीचे जो राक राक लग गया है गाना गरम होके इसको साप कर देता है ठीक है इसलिए इसको इसे पानी में रखते हैं थोड़ी समय के लिए फिर उठा लेना चाहिए ठीक है वो भी गरम पानी होगा तो आच्छा होगा देखिए इसका तरीका केसे बार बार हम बनाते हैं आपके सामने लाते हैं देखते हैं दिखाते हैं आप भी घर में जो चितो उपीठा है इसको बनाए और इसको खाए कि कैसे लगता है हमें comment box में जरूर लिखना ठीक है दोस्तों आपको हमारा परिबार हमारा जो वीडियो है हमारा चनल में हम जितने भी सारे वीडियो छोड़ते हैं आपको कैसे लगते हैं comment box में जरूर लिखना ठीक है वीडियो को सुरू से आं तक बार बार देखना है और मे ये चनल में जो पहले मैं जितने भी सारे वीडियो छोड़ा हूँ आपके लिए इस सभी वीडियो को आपको देखना है ठीक है आपको कैसे लगता है वीडियो को सब बताना है ठीक है ये जो आइटम भी आपको कैसे लगता है कमेट बॉक्स में लिखना है ये मेरे मामी ने ब सब बहगे हैं टीकर भाल ईसका नाम क्या है कि टीटोपीठा यह आप डाल सकते हैं जुर चूर करना को मतलब यह भी डाल सकते इसमें राची बोलते जो तेल निकलता है न राशी भी इसके उपर देते हैं लेकिन राशी को थोड़ा फ्राइप करके देना चाहिए ठीक है तो दोस्तों आपको जदी हमारे वीडियो अच्छा लगते हैं हमारे आईटम भी आपको अच्छा लगते हैं तो हमारा जनल को ज़्यादा शेयर सब्सक करें और घर में बनाएं घर में जरूर बनाएं यह मैंने बिंति हैं आप घर में यह जो चितों पिठा हैं उड़िया में इसको चितों पिठा बोलते हैं इसको घर में जरूर बनाएं और इसका आप दूद और चीनी के साथ खाएं तो आपको अच्छा लगेगा हमारे साथ ज थेंक यू, जय जगन्ना